shahrukh khan के बेटे aryan khan के केस को लेकर महाराष्ट्र के प्रेजेंट टाइम के गृह मंत्री dilip patil के द्वारा एक बहुत ही बड़ी अपडेट दी गई है। जैसा कि आप सबको पता है, कुछ दिनों पहले मुंबई हाई कोर्ट के द्वारा aryan khan के केस पे एक 14 पेज का 14 पेज का डिटेल बेल ऑर्डर पास किया गया है, जिसमें aryan khan को सीधे सीधे बोल दिया गया कि aryan khan पूरी तरह से इनोसेंट है। एनसीबी जो है aryan khan के खिलाफ में कोई भी एविडेंस प्रस्तुत नहीं कर पाई है कोर्ट के सामने, जिसके बाद काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा ही था कि इसी बीच जो है dilip patil जो कि गृह मंत्री हैं महाराष्ट्र के, उन्होंने मीडिया से आज बात किया और मीडिया से बात करते हुए उन्होंने एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है। आप देख सकते हैं टाइम्स ऑफ इंडिया पे ये न्यूज़ छपी है, जहां पर उनके द्वारा बोला गया है कि वो जल्द ही इस पे जो है छानबीन करवाएंगे कि aryan khan को जानबूझ के कहीं फंसाया तो नहीं गया था, मतलब कि जानबूझ के aryan khan को गलत तरीके से ड्रग केस में फंसाने की कोशिश तो नहीं की गई थी। इसको लेकर वो मुंबई पुलिस पुलिस के द्वारा एक इन्वेस्टिगेशन बैठाएंगे और मुंबई पुलिस जो है इस केस में छानबीन करेगी। बाय the way, आपको जानकारी के लिए बता दूं कि मुंबई, मुंबई की एक स्पेशल एसआईटी की टीम पहले ही sameer wankhede के केस पे छानबीन कर रही है, लेकिन अब इनके द्वारा एक और बड़ा दावा किया जा रहा है कि वो जल्द ही aryan khan के केस में भी मुंबई पुलिस के द्वारा छानबीन करवाएंगे और पता लगाने की कोशिश करें कहीं aryan khan को जानबूझ के झूठे केस में फंसाया तो नहीं गया था। इससे कहीं ना कहीं जिस हिसाब से गृह मंत्री, मतलब महाराष्ट्र के जो गृह मंत्री है, जिस तरह से उनके द्वारा दावा किया जा रहा है, हो सकता है कि एनसीबी की जो मुश्किलें हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएं, क्योंकि आप देख रहे हैं पिछले कुछ टाइम से लगातार एनसीबी और ख़ास करके sameer wankhede के ऊपर काफ़ी लोग जो है निशाना साध रहे हैं और उनके ऊपर अलग-अलग तरीके के एलिगेशन लगा रहे हैं। अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में महाराष्ट्र के जो गृह मंत्री हैं उनके द्वारा भी दावा किया गया है कि aryan khan case में हो सकता है कि कुछ गलत तरीका यूज किया गया हो, तो उसको ही, उसकी ही जांच करने के लिए हम एक मुंबई पुलिस की एक स्पेशल एसआईटी की टीम फिर से गठन करेंगे। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।